हेलो दोस्तों, वेलकम बेक टू आरिव्यो नोवाल, यह है पार्ट टॉन्टी टू है, पिछले पार्ट की लिंक की नीचे डिस्क्रिप्शन और उपर आई वटन में मिल जाएगी आपने चैनल को जोइन करते हुए सपोर्ट किया है, जिसके लिए आपका तहे दिल से सुक्रिया यदि आप भी चैनल को जोइन करना चाहते हो, तो जोइन बटन सब्सक्राइब बटन की साइड में और लिंक की नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी उससे भी आप चैनल को जोइन करते हुए सपोर्ट कर सकते हो, चलिए तो वीडियो सुरू करते हैं, इसके बाद तांगसन सीधे अपने कमरे में चला जाता है, और तांगसन लगतार जुएन्टी अन गॉंग की प्रेक्टिस करता है, जिससे से तांगसन की बोडी में भी च की हुई होती है, और इसी के करण तांगसन सिक्स टियर पर पहुंच सका होता है, इसके बाद तांगसन इसे बिंड वुल्फ के ब्लड लाइन के साथ फ्यूज करता है, जिससे दौनों ही मारक कापने लगते हैं, यह दौनों ही एक दूसरे को रिजेक्ट कर रहे होते हैं, ह इससे वह फ्यूज होने लगते हैं, लेकिन इससे वह काफी ज़्यादा हल चल भी करते हैं, ठीक इसी समय भाइट लाइट दिखाई देती है, जिससे बांकी के मारक की लाइट कुछ फीकी पड़ जाती है, और उससे यह दौनों मारक भी कांप जाते हैं, और फ्यूजन प् टियर फोर, बाकी के सभी टियर थर्ड पर इसका मतलब सभी डी ग्रेड हुए होते हैं, लेकिन तांगसन अपनी पावर को आगे वढ़ानी की कोसिस करता है, क्योंकि यदि सामान पावर के डीमोन से सामना करना होता है, तो वह इंसानों की तुलना में पावर्फुल होते है साथ ही उनके पास काई hidden ability भी होती है, इसी तरह से cultivation करते हुए सुभए हो जाती है, early morning का time होता है, धमाके की आवाज आती है, तांगसन की room का कोई दर्वाजा बुरी तरह से पीट रहा होता है, जिससे से तांगसन की cultivation रुक जाती है, तांगसन ने आखे खोलते हुए देख होती है, आखिरकार reading वाई को अब होस आया होता है, reading वाई काफी ज़्यादा जल्दी में तांगसन से मिलने के लिए excited होता है, क्योंकि reading वाई की जो third tier की power कई सालों से होती है, अब बहे break होते हुए fourth tier की power में enter कर गई होती है, इस पर तांगसन इसे master को बताने के लिए कहता है, क्योंकि reading वाई अब और भी ज़्यादा खतरनाक हो जाएगा, इसी के साथ कुछ ही समय में तांगसन केफेटेरिया में चला जाता है, तांगसन धीरे धीरे चल रहा होता है, क्योंकि गुवान तांगसन को डाटने वाला होता है, तभी गुवान तांगसन को देखते हु इससे गुवान भी तांगसन से उसे सीक्रेट रखने के लिए कहता है, ऐसा इसलिए, क्योंकि reading वाई की ability पावरफुल होने के साथ बैड लक लेकर भी आईगी, जब तक reading वाई इसे कंट्रोल नहीं करता है, और reading वाई उसे इतने जल्दी कंट्रोल करना नहीं सीख सकता है, यहाँ पर हमें तांगसन से एक बात का और पता चलता है, जब तांगसन के पास reading वाई आया था, तो वहें तांगसन के गले लग जाता है, जिससे तांगसन को पता चल जाता है, तांगसन reading वाई से पावर को एब्जॉर्ब ना भी करे, तब भी उसकी स्काइफॉक्स की bloodline लगतार evolve होती रहेगी, और ऐसा तब तक होता रहेगा जब तक तांगसन reading वाई के साथ होता है, तांगसन ने reading वाई को परपल आई टेक्निक भी बता दी होती है, जिससे अब reading वाई भी परपल आई की cultivation को कर सकता है, इसके बाद रात होने पर सभी एक सांथ बैठते हैं, जबी काफी ज़्यादा हैरान होते हैं, और अगले दिन physical fitness की class में ये नियू तांगसन को काफी ज़्यादा ध्यान से देख रही होती है, और तांगसन से पूछती है, क्या तुम सच में six tier पर पहुँच गए हो, क्योंकि ये नियू खुद ही master होते हुए भी seven tier पर है, इसी हैं, इसके बाद अगली रात में home town भी जाग जाता है, लेकिन उसकी power में कुछ खास changes नहीं हुए होते हैं, इसी के साथ दो दिन बाद पता चलता है, जीचेंग और home town ने भी five tier की power को break कर दिया है, इसके साथ ही अब सभी को पता चलता है, तांगसन के साथ जो भी हंट पर इसके बाद जब रात में सभी एक साथ होते हैं, तो यह अपने हंट से कमाई हुए पैसों का वटवारा करते हैं, यहाँ पर तांगसन ने सभी को कुछ ना कुछ सिखाया होता है, इसी के साथ यह अपनी cultivation सही कर सकें, जिसके लिए जल्दी ही यह उस छोटी दुकान पर चल जाते हैं, इन पांचों को देखते हुए यह नियू हसते हुए कहती है, तो यहाँ पर कुछ छोटे पांच अमीर आ रहे हैं, इसी के साथ तांगसन को जो चाहिए होता है, उसकी लिष्ट बनाकर तांगसन यह नियू को देता है, उसी लिष्ट में एक ड्रेगन अनुषार बेकार ही लेकिन जिस्टेसे वह 대angन से पूचती है क्या तुम सच में इसे लेना चाहते हो इसी तारह से सभी 대angन काहे अनुषार अपने लिए जरूरी शामान को खरीदिते हैं और बाहर निकल आते हैं इसके बादbe tancon हर एक आइटम का यूज़ करेगा इसे हम फ्यूचर की वीडियो के साथ कवर करेंगे इन्ही हर्व में एक जैड सफायर बाइन भी होती है जो एक प्रकार की डीमोन ही होती है लेकिन यह सबसे बीक होती है इसकी तुलना हम तांगसन की पिछली जिंदिगी की बिलू सिलवर ग्रास से भी कर सकते हैं तांगसन इसे निकालता है तो वह यहाँ वहाँ भागने लगती है लेकिन तांगसन जल्दी ही इसकी पावर को एब्सॉर्व कर लेता है जिससे से तांगसन की बोडी में इसका सिक्स मार्क बन जाता है जब तांगसन इसे एब्जॉर्ब कर लेता है तो इसके बाद तांगसन अपना राइट हेंड आगे करता है इसी के साथ हाथ से अचानक बिलू लाइट निकलती हुई दिखाई देती है और एक छोटा सा ग्रोप बन जाता है यह ग्रीन जैड वाइन हाथ से निकलते हुई दिखाई देती है तांगसन की यह पहली एसी ब्लड लाइन मार को होती है जो की प्लांट से आया हुआ होता है तांगसन के लिए यह पहली वार नहीं होता है कि उसके पास हद से भी जादा कमजोर गिरास होती है इस पर तांगसन कहां जाएगा यह सब हम जानते हैं तांगसन तेजी के साथ मिलकी टी सौप की ओर बढ़ता है लेकिन जैसे जैसे वह सौप की ओर आगे बढ़ने लगता है तांगसन की स्पीड सुलो हो जाती है और जब तांगसन वहां पहुंच जाता है तो वह देखता है वहां पर वह है ही नहीं जिसे वह देखना चाहता है जिसे से तांगसन लाइन में भी नहीं लगा होता है वह नहीं जानता था वह कब बापस आईगी लेकिन समस्या इस बात की होती है कि वह इस बारे में किसी से पूछ भी नहीं सकता है अब तक रात होने वाली होती है जिसे से वह लाइन में ल के लिए कुछ time मिल सके इसके साथ ही tansan बातों ही बातों में महीं गॉमगी के बारे में पुछने लगता है लेकिन तांशन को ज0-0 जयादा जानकारी नहीं मिल पाती है और जो भी मिली होती है वह यह होती है कि वह स्कूल गई है। इस पर तांधसन के मन में कई सवाल होते हैं। जैसे की क्या वह वी एक जागिरदार है, क्या वह केरी कॉलेज गई है। लेकिन तांधसन उन्हें पोच नहीं सकता है, एकेडमी बापस आकर तांगसन सभी को वह मिल्क देता है जिसे लेकर सभी खोस होते है इसके बाद तांगसन मेयर से कुछ हेल्प मांगने के लिए कहता है अब मेयर मना करने से तो रहा तव तांगसन मेयर से एक वेपन बनाने के लिए कहता है मेर के पूछने पर तंगसन उसे हैमर बनाने के लिए कहता है इस पर मेर भी रेडी होता है और अगले दिन की दोपाहर का टाइम देता है लेकिन यह इतना आसान भी नहीं है क्योंकि मेर कोई ब्लैक समित नहीं है इसी के साथ मेर तंगसन को रेडिमसन और्गनाईजेशन के औरेंज लेवल पर अपग्रेड करने के लिए रेक्वेस्ट देने की बात भी बताता है फिर मेर तंगसन को जाने के लिए कहता है इसके साथ ही मेर मिलक कप को हाथ में रखते हुए तांगसन के ओरिजन के बारे में सोचता है कि तांगसन को आखिर इतनी जानकारी कहां से पता होती है लेकिन अब हम तो जानते हैं मेर को सिर्फ कितना पता हो सकता है इसी के साथ यह वीडियो यहां खत्म होती है हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और जानेंगे क्या तांगसन के पास इस जिन्दिगी में भी हैमर और ब्लू सिल्वर ग्रास हो सकती है थैंक्स पॉर वाचिंग